जब एक ब्लाक कलर का पैथिन पानी से बाहर निकल कर आराम फर्मा रहा होता है, उसी वक्त अचानक से एक लेपर्ड आ जाता है। ऐसे में पहले तो लेपर्ड हमला करने के लिए सही मौके की तलाश करता है। फिर स्नेक की तरफ से किसी भी तरह का रियाक्शन ना पाकर लेपर्ड पहला वार करने के लिए उसके मूँ की तरफ बढ़ता है और अपने मस्बूत और नुकीले बंजो से पैथिन पर सोरदार वार करता है। इन हमलों की वज़र से पैथिन पीछे हट जाता है लेकिन लेपर्ड पीछे हटने के मूड में नहीं है और ऐसे में वह एक ही जटके में पैथिन को अपने मूँ में दबा लेता है और पैथिन को लेकर भागने लगता है।